खेसारी लाल यादो भोचपुरी के एक ऐसे अभिनेता है जिनकी फैमली के बारे में जानने के लिए लोग बेताब रहते हैं भाई आपने कई ऐसे यूटूब पे वीडियोस देखे होंगे जहां उनकी फैमली के बारे में लोग बताएंगे आपको लेकिन आपको कभी किसी ने खेसारी लाल यादो की भावी से नहीं मिलवाया होगा आज हम अपने इस वीडियो में आपको एक बहुत पुरानी फोटो दिखाएंगे और उसमें आपको खेसारी लाल यादो की भावी से मिलवाएंगे और तो और खेसारी लाल यादो के फैमिली मेंबर के बारे में भी आपको बताएंगे लेकिन पहले आपको मिलवाते हैं खेसारी लाल यादो की भावी चमपा से जी हाँ ये हैं खेसारी लाल यादों की भावी चमपा और आपको बता दें ये उनके बड़े भाई की पत्नी है साथी साथ आपको तो पताई होगा कि खेसारी लाल यादों के पास एक भी बहन नहीं है खेसारी लाल यादव हमेशा ये कहते हैं कि वो पूरे साथ भाई हैं साथ भाई वो वैसे खेसारी के खुद चार भाई हैं और तीन भाई उनके चाचा के लड़के हैं चाची का निधन जल्दी हो जाने के कारण खेसारी की मम्मी ने ही इन तीनों लड़कों को पाला यानि इन तीनों भाईयों को खेसारी की मम्मी ने ही पाला है इसलिए खेसारी जब कभी भी जाते हैं कहीं भी जाते हैं कोई उन्हें पूसता है तो वो बोलते हैं हम साथ भाई हैं और घर के मुख्या की बात करें तो भाई घर के मुख्या उनके पिता भले हैं लेकिन फैसले घर के खिसारी लाल यादो ही लेते हैं खिसारी लाल यादो की कही हुई बात को कोई टालता नहीं है खिसारी लाल यादो की बेटी कृती की बारे में आपको बात करें तो जैसे कि बिग बॉस आपने देखा होगा तो बिग बॉस के घर में रहते हुए खिसारी कितने उची विचार हैं और तो और अगर वो कहते हैं वो वहाँ सेटल नहीं हो पाती है तो वो अपने देश में रहे और यहां आईएस आफिसर जैसे बड़ी पोस्ट के रैंक पर काम करें और यहीं नहीं खेसारी अपने भाई के बच्चों को लेकर भी काफी प्रोटेक्ट हैं तो आप समझ ही सकते होंगे कि खेसारी लाल यादो की परवरिश कितनी तगड़ी है वैसे वीरियो की शुरुआत में हमने आपको बताया था कि खेसारी लाल यादो के भावी के बारे में तो भाई खेसारी लाल यादो की तीन भावियां हैं वैसे अभी हम उनकी बड़ की भी फोटोस इसी तरह लेकर आएंगे भोचपुरी जेत की हाट और अरन मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं